अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? ठीक हैं? अल्लाह पाक खुश रखे, ज़िंदगी सेहत दे आपको, कामयाब करे आपको। ठीक है बेटा, अभी हम क्या करेंगे, 18.4 एक्सरसाइज का सेकंड क्वेश्चन करेंगे। फर्स्ट हम कर चुके हैं, ये देखिए सेकंड क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन में आपने क्या करना है, ये है, ये है सेकंड क्वेश्चन। ठीक है, इसमें देखें आपको क्या दिया है, A ratio B is equal C ratio D. ये आपको प्रूफ करना है। इस क्वेश्चन को ऐसा बनाना है, इस सम को ऐसा बनाना है, जो सम्स दे रखे हैं इनको ऐसा बनाना है, यानी हमें प्रूफ करके इसको ऐसा करके दिखाना है कि भाई ये ऐसा होता है और ऐसे हो जाता है आसानी से, और सॉल्व करके। ठीक है, अब हम शुरू करते हैं। <coughs> कॉपी पेन लें, शाबाश। जो जो बातें बताएं उन बातों को नोट करें, नोट करते जाएंगे आप, आसानी से आपको आ जाएगा। अगर आप इसको नोट नहीं करेंगे तो आपको नहीं आएगा। ठीक है, तो आपने नोट करना है और फिर आपने काम करना है जी। अभी हम यहाँ से इस क्वेश्चन को चलाते हैं ताकि ये बड़ा सवाल है एक्चुअली, हम थोड़ी सी ये सेटिंग कर लें ताकि बड़ा क्वेश्चन है, ऐसा ना हो कि जगह ख़त्म हो जाए और हमारा सवाल रह जाए। जी क्वेश्चन क्या है हमारे पास, हम पहले तो लिखेंगे 18.4 एक्सरसाइज, हम यहाँ लिख लेते हैं 18.4 एक्सरसाइज। ठीक है, अब इसमें फर्स्ट हमारा कौन सा है क्वेश्चन, क्वेश्चन दिया हुआ है ए स्क्वायर माइनस बी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू है और टू का हम क्या कर रहे हैं, हम वन कर रहे हैं। वन क्या है, A square minus B square ratio A square and plus B square. ठीक है, ये हो गया is equal A C minus B D and ratio A C plus B D. ठीक है बेटा, ये हो गया। अब आपने इस वाले में ये याद रखना है इन सम्स में कि आपको शुरू में ही स्टार्ट से ही आपको कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो थ्योरम लगाना है। अब अगर ये है कि स्टूडेंट्स ये कहते हैं भाई हम तो ये थ्योरम भूल गए, ये कौन सा थ्योरम था, तो हम आपको ये थ्योरम याद दिलवा देते हैं कि ये थ्योरम कौन सा था। कंपोनेंडो और डिविडेंडो वैसे भूले तो नहीं होंगे इंशाल्लाह, लेकिन बट फिर भी आपको थोड़ा सा रिव्यू हो जाएगा, हम ऐसा कर लेते हैं। ठीक है, अब कौन सा था ये थ्योरम, देखिए हमारे पास ये थ्योरम ये था, ऐसा था, A ratio B is equal C ratio D. ठीक है, और थ्योरम में हमारे पास क्या था, A oblique B is equal C oblique D, और कंपोनेंट और डिविडेंडो में ए प्लस बी, ठीक है, ये था ना A plus B oblique A minus B, और इसी तरीके से is equal C plus D, इसी तरीके से सी माइनस डी। ये थे हमारा थ्योरम, ये था, बस ये याद रखना है आपको। ठीक है, इसे याद रखते हुए हम आगे ये काम कर लेते हैं और हम यहाँ लिख लेते हैं कि किसके ज़रिए हम कर रहे हैं, by, by componendo and dividendo, by and dividendo theorem, ठीक है, हमने लिख दिया। अब इस थ्योरम के तहत हमें क्या करना है, हमें जो प्रोसेस हमने यहाँ लगाया यहाँ पर हम वही लगाएंगे, यानी ये हमने जो रेशो वाली है इसको हमने ऑब्लिक में करके लिख दिया, ठीक है, रेशो वाले को हमने ऑब्लिक में करके लिखा। ये देखिए थ्योरम हम आपके सामने कर रहे हैं, ये देखें ये रहा। अब हम यहाँ भी यही काम करेंगे, ठीक है। अब इसमें हमने क्या करना है, अब आप ये समझें कि ये आपका क्या है, ये समझें कि ये आपका ए है, ये आपका बी है, ये आपका सी है और ये आपका डी है, ठीक है। इस तरीके से हर क्वेश्चन में ऐसा ही होगा, आपने इसी तरीके से उसको रख देना है। तो अब हम इस तरीके से इसको रखेंगे तो क्या बनेगा हमारे पास, देखिए हमारे पास क्या है, ए बी सी डी। अब यहाँ क्या है, ए प्लस बी, यानी ये और ये इसका दोनों का हमें प्लस करके इस तरह से रखना है। तो हम यूँ रख दें, देखिए हम लिखते हैं ए, हम ये ए लिख रहे हैं, ए क्या है, A square minus B square लिखा हमने ए। इसके बाद क्योंकि ये देखिए हमारे पास थ्योरम में क्या प्लस है, हमने यहाँ प्लस लगा दिया और हम लिख देंगे बी, बी क्या ये रहा, A square plus B square हो गया ये। इसके बाद देखिए क्या करना है, हमें ब्रैकेट को क्लोज करके ऑब्लिक लगाना है, हमने ऑब्लिक लगा दिया। अब एक्चुअली मेन हमारा ये वाला साइन है, ये ये ऊपर प्लस का है तो नीचे ये माइनस का होगा, बाकी ऐसा ही लिखा जाएगा, A square minus B square ये ऐसा ही लिखा, ये साइन जो है माइनस का हो गया और A square plus B square लिखा हमने, हो गया ये, ठीक है। अब नेक्स्ट हम इसके बाद क्या करेंगे, हमने ये एक एक साइड को किया, इज इक्वल वैसा ही लगा दें। अब यहाँ हम सी प्लस डी करेंगे, अब ये रहा सी, सी की वैल्यू क्या है, A C minus B D हो गया ये सी, सी की वैल्यू अब क्या है, बीच में थ्योरम में क्या है, प्लस है, ये देखें सी प्लस डी, ठीक है, इसमें क्या प्लस है, सी प्लस डी ये रहा, ये है C plus D, C plus D, हमने सी लिखा, अब हमने प्लस लगाया और अब हम डी लिख देंगे, ठीक है, A C and plus B D हो गया ये। समझ आई बात? देखिए बिल्कुल आसान, हमने यही वाला काम किया, ये रहा ए बी सी डी, ठीक है, इस तरीके से आपने लिख देना है आराम से। ये लिखने के बाद आपने क्या करना है, ऊपर वाला क्या है, कंपोनेंडो में क्या आ जाएगा, प्लस का आ गया, और डिविडेंडो में यही चीज़ आ जाएगी सेम टू सेम, और ये वाला साइन, ठीक है, हम इससे मार्क कर देते हैं ताकि आपको वो ब्लैक है उसमें नज़र नहीं आएगा, हाईलाइट कर देते हैं, और आपने हर एक में याद रखना है ये वाला साइन, और यहाँ भी क्या ये वाला साइन, ठीक है, ये रहा। ऊपर कैसा है ये प्लस का, और नीचे बस ये वाला साइन माइनस का होगा, बाकी सवाल वैसा ही लिखा जाएगा। तो हमने क्या किया, A C minus B D हमने वैसा ही लिख दिया, और यहाँ क्या प्लस की जगह माइनस क्या आ गया, A C and plus B D, देखें वही लिख दिया ना हमने। हमने क्या किया, सिर्फ इस साइन को हमने चेंज किया है।
इस साइन को चेंज करने के बाद अब आप क्या करेंगे, अब आपने ब्रैकेट्स को खोल लेना है, ठीक है। खोल लें इन्हें हम, आसानी से खुल जाएगा। कैसे खोलेंगे आप, प्लस का साइन है तो अंदर का कोई साइन भी चेंज नहीं होगा, प्लस का साइन है अंदर का कोई साइन भी चेंज नहीं होगा। लेकिन जब माइनस का साइन आएगा तो अंदर के साइन माइनस के बाद आगे वाले सब चेंज हो जाएंगे, माइनस के आगे वाले सब चेंज हो जाएंगे। अब ऐसा करें, अब ऐसा आप आराम आराम से हम करते हैं ताकि आपको बात समझ आ जाए जी हम किस तरीके से करेंगे ताकि आप इसे आसानी से कर पाएँ, ठीक है। अब किस तरीके से होगा ये, ये देखिए इक्वल डाल लें, ये हमने ऑब्लिक बना लिया, ठीक है। A square minus B square, A square minus B square plus A square plus B square plus A square and plus B square हो गया ये। अब यहाँ इक्वल डालें, अब फिर ये ऊपर वाला कर लें, A C minus B D हो गया, A C minus B D plus A C plus B D plus A C A C and plus B D, ठीक है, ये भी हो गया। ऑब्लिक में माइनस का साइन है तो A square minus B square, जब बाहर माइनस है अंदर के साइन बदल जाएंगे, ये प्लस है माइनस होगा, ये भी माइनस हो जाएगा, माइनस का ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर, ठीक है। यहाँ पर क्या है, बाहर माइनस है, ये दोनों ऐसे ही रहेंगे, इस माइनस से अंदर के साइन बदल जाएंगे, माइनस के आगे वाले साइन बदलते हैं। ए सी वही लिखा, माइनस बी डी वही लिखा, ठीक है। ये माइनस का ए सी हो गया क्योंकि प्लस का ए सी था, माइनस का ए सी हो गया, और ये माइनस है इस वजह से ये साइन बदल गया और माइनस का बी डी हो गया, माइनस का बी डी हो गया, ठीक है, ये हो जाएगा। अब जो कैंसिल होते हैं कैंसिल कर दें, अपोजिट साइन कैंसिल होंगे। अब कैंसिल चलें, इस दूसरे पेन से हम कैंसिल कर देते हैं ताकि आपको पता चले, ब्लैक में मिक्स ना हो जाए ना। देखिए ये बी माइनस का, ये बी प्लस का, कैंसिल आउट, ये बी डी माइनस का, ये बी डी प्लस का, कैंसिल आउट। अच्छा, अब ये बी नहीं यहाँ कटता, ये ए प्लस का, ये ए माइनस का हो गया ये। अब यहाँ पर क्या है हमारे पास, यहाँ कुछ कैंसिल हो रहा है, देखें गौर से, सारे माइनस लग रहे हैं ना, हाँ, लेकिन नहीं, ये देखें जिसके आगे कुछ नहीं वो प्लस है, हाँ शाबाश, ये आपने याद रखना है। तो ये ए सी प्लस का, ये ए सी माइनस का, इसको कैंसिल कर देते हैं, हो गया ये, ठीक है, सब कैंसिल हुए। अब हमारे पास बच गया, हम वो लिखते हैं, कौन कौन सा हमारे पास बचा है, हमारे पास A and A plus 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 बना दें इसे two A square, two A square minus minus plus, लेकिन साइन माइनस का वन और one two, two B square, ये टू बी स्क्वायर हो गया, इज इक्वल ऐसा रहने दे। अब क्या होगा, ए सी और A C plus plus plus, और ये क्या बन गया, ए सी का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, स्क्वायर नहीं बल्कि क्या है, ए सी और A C, two A C, two A C square तो इसके ऊपर है ना, टू ए सी हो जाएगा। और यहाँ पर क्या होगा साथ में, हो गया टू ए सी, अब ख़त्म हुआ सारा, और नीचे क्या बच गया हमारे पास, B D B D minus minus plus, लेकिन साइन माइनस का वन और वन टू बी डी, हो गया ये टू बी डी, ये बना। अब कुछ कैंसिल होता है तो कर दें, ये टू कैंसिल होता है, कैंसिल हम करें इससे ग्रीन वाले से कर दें कैंसिल, ठीक है, ताकि सब आपको पता चले। ये टू इस टू से कैंसिल हुआ, ये टू इस टू से कैंसिल हुआ, ये माइनस उठा के हम यहाँ रख दें, ये माइनस उठा के यहाँ रख देते हैं, ना भी रखें यहीं कैंसिल करें तो आपकी मर्ज़ी, लेकिन आपको रख के दिखा देते हैं कि इस तरीके से ये होगा, ठीक है, हम रख लेते हैं। कैसे, अब ये वाला माइनस पूरी रकम के साथ है, देखिए अगर यहाँ भी माइनस होता माइनस माइनस से कटता, अब एक माइनस है तो हमने ये माइनस को यहाँ रख दिया और क्या बच गया, A square oblique B square and is equal, ये भी माइनस है, ये भी यहाँ आ जाएगा, क्या आ जाएगा, A C oblique B D, ठीक है, ये बना। अब ये माइनस गया माइनस से, माइनस माइनस से कैंसिल हो गया, माइनस के कैंसिल होते ही अब क्या हमारे पास बच गया है, आप ये देखें। अब आगे कोई मज़ीद किस तरीके से चलेगा उसको भी आपने गौर करना है और क्या बच गया हमारे पास उसको भी आपने देखना है। चलें जी, अब ये माइनस माइनस से कटा, अब हमारे पास क्या बचा है, ये रकम है। इसको हम क्या करते हैं, हम अगर ऐसा करें कि ये जानते हैं हम ये इसके साथ है और ये इसके साथ है, ठीक है, बाय क्रॉस पर, बाय क्रॉस पर ये इसके साथ है और ये इसके साथ है, समझ आ रही है बात। तो हम क्या करेंगे यहाँ से, ये क्योंकि ये ए बी है, हमने इस बी को कैंसिल करना है, ये बी अगर यहाँ चला जाए तो किस तरीके से जाएगा, देखिए यूँ जाएगा, ए स्क्वायर, ये एक मिनट पेन पेन बदल गया, ओहो पेन बदल गया, ठीक है, ये रहा, ये हमने देखिए ये ए स्क्वायर हमने ऐसा ही लिख दिया, ये रहा ए स्क्वायर, और ऑब्लिक में हमने बी स्क्वायर भी ऐसा ही लिख दिया। अब हमें नज़र आ रहा है कि ये जो है बी ये यहाँ पर पहुँच सकता है और ये यहाँ पर आ सकता है, कैंसिल हो सकता है ना। तो आप ये करें कि इसको ले जाएं इसके पास, तो ये क्या बन जाएगा, ये बी जब वहाँ गया तो ए स्क्वायर बी, ठीक है, और यहाँ जब ये ए यहाँ पर आ गया इसके पास, ये ए यहाँ, तो बी स्क्वायर, हम क्यों बी स्क्वायर पहले लिख रहे हैं ताकि आपको पता रहे कैसे हुआ, बी स्क्वायर और ये ए यहाँ ले आए, ठीक है। ये देखें, ये हम दोबारा से आपको बता रहे हैं, ये इसके पास चला गया, आ गया इसमें से बी, और फिर यहाँ से ये इसके पास आ गया या ये इसके पास चला गया, जब जाएगा तो क्या बन जाएगा, B square A is equal C oblique D, C D ये भी गया और ये भी गया, गए ऊपर, ये बच गया हमारे पास। अब ये जो हमारे पास बचा था हम किस तरीके से काम करेंगे, अब देखें इसको हम जान रहे हैं कि यहाँ से ये कैंसिल हो जाएगा, ये ए इस ए से कैंसिल होगा, लेकिन ये ए स्क्वायर है तो दो ए हम निकाल के रख दें ताकि आपको समझ आए कि क्या होगा। इतना समझ आ गया। अब हम कहाँ करें, अब हम इसे यहाँ कर लेते हैं क्वेश्चन को यहाँ पर, ताकि आपको नज़र आए ना, ये ये रहा। अब ये ए स्क्वायर है, इसको हम लिख दें ए इंटू ए, और ये बी है, हमने इसे ऐसा लिख दिया बी, ठीक है। एंड ऑब्लिक में क्या है, बी इंटू बी, और ये क्या है? ए, ये भी हमने ऐसा लिख दिया, इज इक्वल सी और डी, बस ये, ये बचा है। अब इसमें से देखिए कुछ कैंसिल होता है, कैंसिल होता है तो हम कैंसिल करेंगे। क्या कैंसिल होता है? ये ए इस ए के साथ कैंसिल हो गया और ये बी इस बी के साथ कैंसिल हो गया। क्या बचा? ए ऑब्लिक बी बचा, ए ऑब्लिक बी ये बच गया, और वहाँ से सी ऑब्लिक डी ये बच गया। ठीक है, इसका मतलब है हम इसे रेशो बना के लिखेंगे तो क्या आ जाएगा? A ratio B is equal C ratio D. ठीक है, हो गया ना, हैंड्स प्रूव्ड, ये बन गया हमारा सवाल। ये क्वेश्चन नंबर हमारा टू का पहला हमने कर दिया है। अब बेटा एक्चुअली ये है कि वीडियो ज़रा बड़ी हैं और हम छोटे छोटे सवालात करते हैं, एक एक सवाल कर देते हैं, लॉन्ग हो जाएगी वीडियो तो वो फिर आपको समझ नहीं आएगा, ज़्यादा ज़्यादा काम हो जाएगा। तो हमने ये वाला आपने समझ लिया है। अब हम इसको दोबारा से थोड़ा सा रिव्यू कर देते हैं ताकि आपको बात समझ में रहे कि आपने क्या किया। यहाँ से ऐसा कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको ये वाली बात याद रखनी है कि कंपोनेंट एंड डिविडेंडो थ्योरम ये वाला है। इसमें क्या करेंगे, इक्वल से लेफ्ट साइड वाले को अप डाउन करके लिख देंगे ऊपर और नीचे, और फिर राइट वाले को भी इसी तरीके से लिखेंगे। फिर ये कंपोनेंट और डिविडेंडो में क्या होगा, ए की रकम और ये क्या है, ए ऑब्लिक बी, बी की रकम, सी की और डी की। इस तरीके से हमने लिखने की ये बात आपको याद रखनी है। बस ये याद रखनी है कि दोनों को आपने प्लस करना है, ऊपर ऊपर प्लस करना है और नीचे माइनस करना है, तो आप आसानी से सवाल कर लेंगे। अब आप गौर से देखें, हमने इस सवाल में यही किया है। ये रहा पहली रकम प्लस दूसरी रकम, इसके बाद तीसरी रकम प्लस चौथी रकम, फिर बिल्कुल सेम एज it ये वाला, सिर्फ साइन बदल गया, सेम बिल्कुल ये वाला और साइन बदल गया। ठीक है, अब प्लस माइनस से सीधा करके लिख दें, जो कटते हैं काट दें, बाकी जो बच जाएगा वो आंसर होगा। ठीक है, अब हमने ये कौन सा सवाल किया है, हमारे पास ये हो गया क्वेश्चन नंबर टू का के दूसरे का, क्वेश्चन नंबर दूसरे का टू का पहला सवाल, पहला हमने किया वन। ठीक है, ये वन है बेटा। अभी हम सेकंड का ये अगला दूसरा कर रहे हैं। ठीक है, इसमें देखिए आप ये क्वेश्चन है, अब ये क्वेश्चन बड़ा है, अब स्टूडेंट इसमें कंफ्यूज होंगे कि हमें क्या करना है। अब आप गौर से देखें, आप आसानी से कर लेंगे ये क्वेश्चन। आपको इस बात का इल्म है, आप जानते हैं बहुत अच्छे तरीके से कि क्या है हमारे पास। हमारे पास कंपोनेंट टू डिविडेंड थ्योरम हम डायरेक्ट लिख रहे हैं, तो A plus B oblique A minus B, ठीक है, is equal C plus D and oblique C minus D, ये थ्योरम है। अब कोई प्रॉब्लम नहीं है, बहुत ही आसान है, आप ज़रा भी कंफ्यूज ना हो और आसानी से ये काम कर सकते हैं। अब हम यहाँ लिख देंगे बाय यूजिंग या बाय अप्लाइंग या अप्लाई, कुछ भी लिखें, बाय यूजिंग कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो थ्योरम, ठीक है, हमने ये लिखा। अब आप आराम से देखें और गौर से बात को समझें ताकि आप काम कर लें। देखिए ये जो पोर्शन है ए एंड बी, हम समझते हैं कि हमारा ये पूरा हो गया ए, ये पूरा हो गया हमारा बी, ये हमारा हो गया सी पूरा, ठीक है, यहाँ तक, और ये हमारा हो गया डी, ठीक है। अब आप कुछ भी नहीं, आप इस फार्मूले को अप्लाई कर दें, आप बड़ी आसानी से सारा सवाल कर लेंगे। आपने कोई भी ये नहीं समझना कि एक, एक तो आपने क्वेश्चन की लेंथ देख लेते हैं कि इसकी लेंथ इतनी है, ये इतना बड़ा है, ये नहीं देखना है, ठीक है। बड़ा हो छोटा हो, जब आपको आता है तो आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, आप आसानी से करें। और सबसे पहले अपने अंदर कॉन्फिडेंस पैदा करें कि आप ये सब कर लेंगे, ठीक है। अभी देखें यहाँ हमारे पास क्या है, ए, ये ए है। अब हम लिख देते हैं यहाँ पर ए, ठीक है। हमने इस इक्वल डाला, ये हमने सीधी लाइन लगा दी है, और अब हम लिखते हैं ऑब्लिक लगा दी। अब हम ए लिख रहे हैं, ये ए है पूरा, A plus B plus C plus D, ठीक है। ये हो गया ए, हो गया ये। ए के बाद क्या प्लस का साइन, हमने ये प्लस का साइन लगाया। फिर क्या है बी, ये हमारा बी है, हमने ब्रैकेट ज़रूर लगानी है, ब्रैकेट में गलती ना करें। A plus B minus C minus D, minus C minus D, bracket इसलिए कि ब्रैकेट के बाहर अगर माइनस का साइन होगा तो अंदर के सारे साइन चेंज हो जाएंगे, और आपने अगर ये मिस्टेक कर दिया कि साइन नहीं लगाया तो बड़ी मिस्टेक हो जाएगी, आंसर ही नहीं आएगा, ठीक है। ये हमने लिख दिया। अब हमने क्या किया, अब हम इस प्लस को यहाँ पर माइनस कर देते हैं। अब हम दोबारा से लिखेंगे ए, ये हमने ए की वैल्यू लिखी, देखिए यही वाली आ जाएगी अगर आपने बड़े ध्यान से लिखी है तो A plus B plus C plus D, ठीक है, सेम यही आ गया, बस ये प्लस माइनस बन गया है। अब क्या होगा यहाँ पर दोबारा से यही आ जाएगा A plus B minus C minus D, ठीक है। बस सिर्फ ये साइन हमने चेंज किया, ऊपर प्लस है और नीचे माइनस है, बस हमने ये चेंज किया है, ठीक है। इसको हम देखें, यहाँ हम हाईलाइट कर देते हैं दूसरे कलर के पेन से, मार्कर से, हाईलाइटर से, ताकि आपको ये बात याद रहे कि हमें क्या करना है। समझ आ गया ना, कुछ भी नहीं करना, इतना सा काम करना है। ये रहा, हमने ये प्लस लगाया और यहाँ हमने माइनस लगा दिया है। ये समझें कि ये ए था, ये बी था, ये सी था और ये डी था, ठीक है। इसके बाद हम क्या करेंगे, जब हमने वैल्यूज पुट कर दी, अब हमने क्या किया, सिर्फ ये एक साइड अभी हमने लिखी है, एक साइड, अभी सी डी बाकी है। देखें ए बी और क्या है, ये भी ए, ये हमने क्या इसमें कर दिया, ए बी है, ये भी ठीक है, माइनस के साइन से, ये भी ए है और ये भी बी है। हो गया, ये सिर्फ अभी ए बी का हिसाब किताब हुआ है, अभी ज़्यादा काम तो बाकी है हमारा, उसके बाद आसान हो जाएगा। देखिए जैसे आपको यहाँ समझ आ गया ये ए है और ये बी है, ठीक है। अब किसकी बारी है, हाँ शाबाश, समझ आ गया ना। अब सी और डी की बारी है, देखिए फिर आप ऑब्लिक लगा लें। अब क्वेश्चन कितना भी बड़ा है लेकिन आपको जब रूल मालूम हो गया और आपने कर लिया अप्लाई, तो आप ये कह ही नहीं सकते कि आपको नहीं आता, आपको लाजमी आएगा। ये हो गया, ठीक है। अब हमें क्या लिखना है यहाँ, हम जानते हैं ये जगह है सी की और डी की, तो अब सी लिख दें, ये रहा ये सी, सी लिखें आप A minus B plus C minus D plus C minus D, ठीक है, ये हमने कर दिया। इसके बाद हमें कौन सा साइन लगाना है, अब हम पेन ही दूसरा यूज़ कर लेते हैं, मार्कर ये लें, प्लस का साइन हमने ये लगा दिया और यकीनन नीचे माइनस का साइन है वो भी हमने लगा दिया अभी से। अब सी के बाद हमें क्या लिखना है, सी के साथ हमें लिखना है डी, ये रहा डी, तो डी की वैल्यू क्या है, A minus B minus C, A minus B minus C and plus D and plus D हमने ये लगा दिया, ठीक है। देखिए कोई मुश्किल तो नहीं ना। अब ये रहा माइनस, अब यहाँ हम दोबारा यही रकम लिख देंगे और यहाँ भी हम यही रकम लिख देंगे, क्या आ जाएगा, A minus B plus C minus D, यहाँ भी यही आ जाएगा A minus B minus C plus D. समझ आया है क्या भला, ए बी प्लस का साइन, वही ए बी माइनस का साइन, यहाँ भी सी डी प्लस का साइन, ठीक है, और सी डी माइनस का साइन, ठीक है। अब बेटा जब दरमियान में प्लस या माइनस का साइन हो तो हम क्या करेंगे, हम उसे खोल के लिख देंगे। देखिए ये प्लस अंदर का कोई भी साइन चेंज नहीं होगा, ये प्लस रहेगा, ये प्लस रहेगा, ये माइनस रहेगा, ये माइनस रहेगा। लेकिन जब भी कहीं आप देखेंगे बाहर माइनस का साइन है तो हर साइन चेंज हो जाएगा। ये प्लस का है माइनस का हो जाएगा, ये माइनस का हो जाएगा, ये प्लस का हो जाएगा, ये माइनस का हो जाएगा, ठीक है, ऐसा हो जाएगा। ये हम मिटा दें ताकि अब आपको ये समझ आ गई ये बात जी। अभी हमें क्या करना है, हमने इस इक्वल लगाया और हम इसे अब खोल लेते हैं, ठीक है। इक्वल के नीचे इक्वल लगाया और हम इसे भी खोल लेंगे। कैसे खोलेंगे, A plus B plus C plus D, A plus B plus C plus D, ठीक है, ये हो गया। और क्या फिर प्लस ये डी हम ये सही से, क्योंकि इसमें अगर हम सफाई का ख्याल नहीं रखेंगे ना तो हमें खुद ही अपना लिखा हुआ समझ नहीं आएगा, फिर हम कैंसिल कैसे करेंगे। फिर हमने क्या किया, plus A plus B, A plus B minus C minus D, हो गया ये, इसे खोल लें, ये तो एज इट आ जाएगा, सब में प्लस का साइन है तो हमने किया A plus B plus C plus D, ठीक है। अब क्या है माइनस, ये प्लस का था माइनस का ए हो गया, ये प्लस का है तो माइनस का बी हो गया, सी माइनस का है तो प्लस का सी हो गया, डी माइनस का है तो प्लस का डी हो गया, ठीक है। इस तरीके से बजाय इसके कि आप कहेंगे plus minus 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 plus minus, ये तरीका कर करें तो आप डायरेक्ट इसी तरीके से इसको लिख दिया करें, सही है। अभी देखें यहाँ क्या है, यहाँ भी हम यही काम करेंगे, जब अंदर प्लस का बाहर साइन है तो प्लस के साइन की वजह से अंदर का कोई भी साइन चेंज नहीं होगा। तो आप क्या करेंगे, A minus B plus C minus D plus C minus D, इसके बाद यहाँ पर क्या है, यहाँ पर हमारे पास ये डी को पता नहीं क्या हो जाता है इसको बेचारे को, ये हमने डी लिखा, ठीक है। अब क्या plus A minus B minus C, plus हमने ये लगा दिया इसका, फिर A minus B minus C plus D, ठीक है बेटा, ये हमने ऐसा कैसा लगा दिया, वैसा ही लिख दिया। अब देखिए रकमें बड़ी हो रही हैं तो कोई बात नहीं, आप जब ध्यान से करेंगे तो मिस्टेक नहीं होगी। अब यहाँ माइनस का साइन है, मीन्स इन माइनस के आगे वाले साइन चेंज होंगे, पीछे वाले नहीं। इसके सामने कुछ नहीं, मीन्स प्लस है। अब ये साइन वही रहेंगे, तो हम क्या करेंगे, A minus B plus C minus D, हमने एज इट लिख दिया जैसा है, माइनस लगाया, ए प्लस का है तो माइनस का हो गया, बी माइनस का है तो प्लस का हो गया, सी माइनस का है तो प्लस का हो गया, डी प्लस का है तो माइनस का हो गया। क्यों? क्योंकि बाहर माइनस का साइन है, तो क्या बना, minus plus minus, minus minus plus, minus minus plus, plus minus plus minus minus, ऐसे होगा। तो आप डायरेक्ट बस यूँ बच्चों वाला खेल ही सोच के लगा दिया करें कि अगर देखिए आप बाहर माइनस का साइन है तो अंदर के साइन आप बदल दिया करें, ठीक है। अब हम क्या करेंगे इसके बाद, इसके बाद देखिए हमें क्या करना है, हमने अब ये करना है, हम थोड़ा सा यहाँ से नीचे आ जाते हैं ताकि आपको ये समझ आ जाए अच्छे से जी। अब आप चेक करें, दूसरा पेन ले लेते हैं ताकि कैंसिल किया हुआ आपको नज़र आए कि हमने क्या किया है। हम ढूंढते हैं कैंसिल करने को। ए प्लस का क्या ए माइनस का है? नहीं है। बी प्लस का क्या बी माइनस का है? नहीं है, ठीक है। सी प्लस का क्या सी माइनस का है? ये रहा, कैंसिल हो गया। डी प्लस का क्या डी माइनस का है? ये कैंसिल हो गया। ए प्लस का क्या ए माइनस का है? जी ये कैंसिल हो गया। बी प्लस का क्या बी माइनस का है? जी ये कैंसिल हो गया। सी प्लस का ये भी प्लस का, डी प्लस का ये भी प्लस का। ए प्लस का क्या माइनस का है? नहीं है, छोड़ दें। बी माइनस का क्या प्लस का है? बी नहीं है, छोड़ दें। सी प्लस का क्या माइनस का सी है? बिल्कुल जी ये माइनस का सी है, इसको कैंसिल कर दिया। डी माइनस का है, डी प्लस का ये भी कैंसिल हो जाएंगे, माइनस एंड प्लस ये कैंसिल हो जाएंगे, ठीक है।
इसके बाद क्या ए प्लस का क्या ए माइनस का है, जी ए माइनस का है, ये कैंसिल हो गया। बी माइनस का क्या बी प्लस का है, बी माइनस का ये रहा बी प्लस का, ठीक है, बी प्लस और बी माइनस। सी प्लस का क्या सी माइनस का है, नहीं है। डी माइनस का क्या डी प्लस का है, नहीं है, ठीक है। अब हमने इस तरीके से इनको कैंसिल आउट कर दिया। अब जो बच गया हम वो लिख देते हैं। अब क्या बचा यहाँ पर, आप देखें गौर से क्या बचा है। हाँ शाबाश, देखें एक ये रहा ए, एक ये रहा, एक स्टेप बढ़ाए तो आपकी मर्जी, अदरवाइज आप इसे लिख सकते हैं टू ए आपके पास बचा है और क्या है plus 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 two B आपके पास बचा है। हो गया ये। ऑब्लिक में देखें एक सी ये रहा, एक सी ये रहा, तो क्या आ जाएगा टू सी बच गया। इसके बाद क्या हमारे पास देखें प्लस के साइन ना, प्लस प्लस सब प्लस है, और क्या है डी लिखना है तो डी ये भी प्लस का, ये भी प्लस का, प्लस प्लस प्लस, और क्या होगा एक और एक दो, टू डी ये बन गया। अब इस इक्वल लगाएं, ये रहा ये इक्वल है। अब देखिए चेक करें ऊपर क्या है हमारे पास, एक ए ये है प्लस का, एक ए ये है प्लस का, तो टू ए हो गया। इसके बाद बी एक माइनस का, ये बी एक माइनस का, ये बी माइनस माइनस प्लस, लेकिन साइन माइनस का, एक और एक दो, टू बी हो गया माइनस का। एंड ऑब्लिक में क्या है सी प्लस का और सी प्लस का हमने लिख दिया टू सी, ठीक है टू सी। और क्या है यहाँ डी की बारी है, माइनस माइनस प्लस, लेकिन साइन माइनस का वन और वन टू डी, ये बन गया टू डी, ठीक है ये हुआ। इसके बाद हमें क्या करना है, इसके बाद यकीनन हम मैथ के तरीक़ेकार पर चलेंगे और हम यहाँ से कॉमन ले लेंगे। टू को कॉमन निकाला, क्या बचा ए प्लस बी बच गया, ठीक है। एंड ऑब्लिक में यहाँ भी टू को कॉमन निकाल लें तो क्या बचा सी प्लस डी बच गया, सी प्लस डी ये बच गया, ठीक है। इसके बाद क्या हमारे पास इज इक्वल लगाया हमने, यहाँ से भी हमने टू को कॉमन निकाल लिया, क्या बचा ए माइनस बी, और हमने फिर ऑब्लिक लगाकर हमने यहाँ से भी टू को कॉमन निकाल लिया, क्या बचा हमारे पास सी माइनस डी ये बच गया, ठीक है। अब हमें क्या करना है, अब यकीनन हम यहाँ फिर पेन चेंज कर लेते हैं ताकि आपको सहूलत रहे, नज़र आए। टू टू से कट गया, टू टू से कैंसिल हो गया। ना कैंसिल होने के बाद अब हम क्या करेंगे, अब देखते हैं हमारे पास क्या क्या बचा है, हम उसको वैसे रख देते हैं तो हमारे पास आसानी से थ्योरम बन जाएगा। लेकिन थोड़ा सा इसको मैथमेटिकली अभी भी आपको सॉल्व करना है ताकि आपको आसानी से समझ आ जाए। अब ये क्या है हमारे पास, वैसे तो ये सारा सही हो गया है, एक तरह से सॉल्व हो रहा है, लेकिन अब हम क्या कर सकते हैं, अब हम ये कर सकते हैं इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे, बाय क्रॉस मल्टीप्लिकेशन आप करें, ठीक है। तो हमने क्या किया, बाय क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, जगह कम है यहाँ लिख लीजिएगा आप, मैंने साइड में लिख दिया है। बाय क्रॉस में क्या होगा, ए प्लस बी और सी माइनस डी दोनों इकट्ठे आ जाएंगे, आ जाएंगे। तो हमने ये किया ए प्लस बी और बाय क्रॉस पर इसको लेके आ गए, सी माइनस डी ये हो गए इकट्ठे, ठीक है, इज इक्वल हमने डाला। अब क्या बाय क्रॉस में ए माइनस बी है, ए माइनस बी है और इसके पास कौन चला जाएगा, इसके पास चला जाएगा सी प्लस डी, इसके पास चला जाएगा, आ गया इसके पास। अब ऐसी सूरत में क्या है, इसके बाद हमें इस बात का ख्याल रखना है कि हमें क्या करना है, हम इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं। मल्टीप्लाई करने के बाद हम देखते हैं कि हमारे पास आपके पास क्या बन रहा है, उससे चेक करते हैं। दे, देखिए हम मल्टीप्लाई कैसे, एक मिनट हम ये मार्क कर ले लें दूसरा, ताकि आपको पता चले कैसे मल्टीप्लाई करेंगे। ये देखिए क्या बना, ए सी माइनस का प्लस माइनस माइनस का ए डी, फिर बी से करेंगे बी सी प्लस का, ठीक है, और माइनस का बी डी, इस पे इसके पास माइनस है इसलिए, ठीक है, माइनस का बी डी। यहाँ देखिए क्या होगा, ए को ले जाए दूसरी ब्रैकेट के पास, ए सी प्लस का, यहाँ ए सी क्या है, ए डी प्लस का, ये माइनस का तो बी सी माइनस का और बी डी माइनस का ये बनेगा। बना लें इसे ही ऐसे, हमने आपको बता दिया, अभी आपके सामने हम बना रहे हैं। क्या होगा, ए सी हमने लिखा, ए सी इक्वल डाल लें, इक्वल डाला हमने लिखा ए सी, ठीक है, ए सी, फिर लिखा माइनस का A D, minus A D हो गया ये। इसके बाद बी सी प्लस का, प्लस का बी सी, फिर क्या हो जाएगा माइनस का बी डी, माइनस का बी डी हो गया ये, इज इक्वल. यहाँ से देखिए आप ए सी, ए सी लिखा और क्या ए डी प्लस का, प्लस का ए डी, यहाँ क्या हो जाएगा माइनस का बी सी, माइनस का बी सी और फिर माइनस का बी डी, माइनस का बी डी बन गया ये। अब देखिए ए सी प्लस का क्या है, कहीं माइनस का, इसमें, इसमें हमें वहाँ नहीं जाना, वो इक्वल है, वो अलग कहानी है। ए डी माइनस का और ए डी प्लस का है कहीं हमें नज़र आ रहा है? अगर कोई नज़र आ रहा है तो आप उसमें कैंसिल कर सकते हैं, इसमें नहीं कैंसिल हो रहा, नहीं हो रहा ना। अब आपने क्या करना, अब आप मेरी बात को गौर से सुनेंगे और समझेंगे। देखें अगर मैं इस ए सी को इस तरफ लेकर आऊँ तो ये ए सी माइनस का हो जाएगा। तो आप ये दूसरा तरीका ये समझ लें कि दरमियान में अगर इक्वल है तो यहाँ आमने सामने एक जैसे कैंसिल होते हैं। पेन चेंज कर लें जी। ये देखें ये ए सी गया ए सी के साथ, और ये अगर ये ए डी, ठीक है, ये ए डी हमारे पास क्या है, माइनस का है, और यहाँ ए डी हमारे पास प्लस का है, और एक जैसा साइन यहाँ आपस में एक जैसा साइन, देखिए प्लस प्लस, अब ढूंढे एक जैसा साइन।
ए डी माइनस का ए डी प्लस का नहीं कटेगा। क्यों नहीं कटेगा? क्योंकि ए डी जब यहाँ आएगा तो ये भी माइनस का हो जाएगा। बी सी कैसे? प्लस का, बी सी में माइनस का नहीं कटेगा। हाँ बी डी माइनस का, वो भी बी डी माइनस का, बी डी बी डी के साथ कट गया। समझ गए? इसे आप दूसरे अल्फाज में ये समझ सकते हैं कि हमने वहीं ने कैंसिल कर दिया, हमने एक स्टेप बचा लिया। अगर आप ए सी को ए सी के पास लाते, दोनों इनकी सबकी जगह तब्दील करते तो शायद में भी फिर आपको और समझ आ जाता, लेकिन आपको ये समझ आ चुका है माशाल्लाह, आपको यकीनन समझ आ गया। अब हमारे पास जो बचा हम वो लिख देते हैं। देखिए माइनस का ए डी बच गया है और प्लस का बी सी बच गया, इक्वल हमने जैसा था वैसे ही लगा दिया है। यहाँ क्या हमारे पास ए डी बचा है और माइनस का बी सी बचा है, ठीक है, ये बच गए। अब हमें क्या करना है, अब आप ये करें कि क्योंकि ये ए डी है तो आप ए डी को ए डी के पास ले जाएं और ये बी सी है तो बी सी को बी सी के पास ले जाएं। अब इसमें भी कोई पाबंदी नहीं, देखिए यहाँ से अगर आप इस ए डी को यहाँ लाते हैं तो माइनस का होगा तो माइनस माइनस हो जाएंगे और वो माइनस माइनस से कट जाएगा। अगर आप इसको वहाँ लेके जाते हैं तो ये वहाँ जाके प्लस का हो जाएगा और फिर माइनस का साइन नहीं आएगा। तो लेकिन हम क्या करें, ये ए डी हम ऐसा करते हैं कि इसको हम इस चीज़ को नहीं सोचते, आराम से हमारा सवाल हो जाएगा। ये माइनस का ए डी है, ये जगह चेंज करेगा, ये क्या है, ये इक्वल क्या ऐसी दीवार है, इसको जब कोई फलांग के आएगा तो उसकी सज़ा होगी, उसका साइन बदल दिया जाएगा। तो इसकी सज़ा क्या है, ये प्लस का था कि चलो बेटा अब आप हो गए हो माइनस के, ठीक है, इज़ इक्वल. अब माइनस का बी सी तो ये खुद है, पहले घर वाले फिर आने वाले मेहमान। अब ये बी सी जो मेहमान आएगा वहाँ से, ये प्लस का है, जब ये वहाँ आएगा दीवार को फलांगा, साइन चेंज हो गया बी सी माइनस का, ठीक है जी। अब क्या करेंगे हम, माइनस माइनस प्लस, लेकिन साइन माइनस का, एक और एक दो, वन और one two A D, now is equal minus minus plus, लेकिन साइन माइनस का टू बी सी, ठीक है, ये बन गया। अब यहाँ देखें माइनस गया, पेन करें चेंज, माइनस गया माइनस से, ठीक है, माइनस गया माइनस से, हमने ये किया, देखिए माइनस को कैंसिल किया माइनस से और टू को भी कैंसिल किया टू से, हो गया ये कैंसिल। अब हमारे पास क्या बचा है, अब थ्योरम हमारे पास बनने वाला है, आपने गौर से देखना है। अब क्या बना हमारे पास, क्या बचा है, A D, A D is equal B C, ये बना। अब ए डी और बी सी क्या बन जाएगा हमारे पास, हमने यहाँ पर इसको जिस तरीके से ये हमारे पास चल रहा था क्वेश्चन, हमने जिस तरीके से किया है, अब आप यहाँ पर दोबारा से वही काम करें, यानी कि बाय क्रॉस कर लें और उसको सीधा कर लें। देखिए हम ये कह सकते हैं कि ये ऐसा हो सकता है, यकीनन यहाँ से ये इसका साथी है, हम इसे रहने देते हैं, ठीक है, ताकि एक स्टेप रहे और आपको बात समझ में आए। हम इसको मिटा नहीं रहे या इसी में काम हम नहीं कर रहे, हम दूसरा स्टेप ले रहे हैं। क्या हमने किया, देखिए हमने ऐसा ही लिखा, ए इज़ इक्वल यहाँ पर ये डाला हमने सी, अब ये एक्चुअली अगर बाय क्रॉस करता है तो ये बी आएगा तो इसके नीचे आएगा, तो ए के नीचे यहाँ बी आ गया और ये सी है, ये जाएगा डी तो ये इसके नीचे जाएगा, क्योंकि हम जब इसको बाय क्रॉस करेंगे तो क्या बन जाएगा, A D B C, A D B C हो गया ये। ऐसा होने के बाद हम क्या करेंगे, एक मिनट इसे सीधा करके लिख दें, बेचारा थोड़ा सा टेढ़ा हो गया है, ये रहा। कोशिश तो बहुत चल रही है कि सीधा हो जाए काम जी। ऐसा करने के बाद आपको मालूम है हम रेशो कर देंगे, ए रेशो बी, और क्या हो जाएगा हमारे पास, प्रोपोर्शन कर दें या इक्वल कर दें, और क्या बन जाएगा सी रेशो डी। अब ये क्या बना है हमारे पास, हम अब आपको ये दिखाते हैं क्या बना हमारे पास। ये है बुक, और बुक में आप देखें आपके पास उन्होंने कहा ये है कि आप ये प्रूफ करके दिखाएं, ठीक है। ये देखें, एक मिनट, यहाँ से हम आपको दिखा रहे कहाँ गया ये, ये रहा, हम्म, ये देखें ये रहा, A ratio B equal C ratio D if. अब आपने इस क्वेश्चन को इसके जैसा करना है, कर लिया हमने इस क्वेश्चन को इसके जैसा, तो ये देखें हो गया है, ये इसके जैसा हो गया है। और उन्होंने क्या कहा, प्रूव दैट, लिहाजा हम क्या लिख देंगे नीचे, हैंस प्रूव्ड। समझ में आया है? यकीनन समझ में आया होगा, और कोई बात नहीं समझ आए हो तो आप पूछ लें, कमेंट बॉक्स में देख लीजिएगा और वहाँ पर हमें कर दीजिएगा, कमेंट मैसेज कर दीजिएगा, हम आपको इसका आंसर दे देंगे। समझ आ गया है? हर चीज़ हमने बहुत डिटेल से समझाई है, फिर भी कोई बात डाउट में हो तो आप पूछ सकते हैं। अब हम करेंगे इसके बाद नेक्स्ट, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री रह गया, अभी सेकंड तो हमारा पूरा हुआ जी। क्वेश्चन थ्री अगर हम इसी वीडियो में कर देते हैं तो थ्री में हमारे पास फिर फोर क्वेश्चन हैं, ठीक है, देखते हैं, वरना फिर नेक्स्ट हम दोबारा अपलोड कर देंगे नेक्स्ट भी। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से सब्सक्राइब करें, शाबाश, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, ठीक है, ओके।